हेलो दोस्तों, welcome to Toppers Village. दोस्तों आज हम class 12 Maths का जो चैप्टर है इंटीग्रल्स या इंटीग्रेशन या फिर हिंदी में बोले तो समाकलन, उसका एक नया टॉपिक डिस्कस करेंगे, definite integration by substitution. Definite integration मतलब निश्चित समाकलन और सब्सटीट्यूशन मतलब प्रतिस्थापन। तो सब्सटीट्यूशन से जैसे हम इनडेफिनेट इंटीग्रेशन करते थे वैसे ही डेफिनेट इंटीग्रेशन भी करते हैं। देखो इसको अलग से हम क्यों पढ़ रहे हैं, वैसे इसके क्वेश्चन हम ऑलरेडी एक दो बार देख चुके हैं। जैसे हमने डेफिनेट इंटीग्रेशन का इंट्रोडक्शन दिया था ना एक बार थ्योरी लेक्चर में, तब देखा था, तब मैंने सब्सटीट्यूशन के क्वेश्चन भी करवाए थे, लेकिन वो सब्सटीट्यूशन को कराने का पुराना तरीका था। एक बार मैं आपको पुराना और नया, जो नया तरीका है उस पर आज अपना फोकस रहेगा, लेकिन मैं पहले दोनों ही तरीके आपको बता देता हूँ। तो ओल्ड मेथड, ओल्ड मेथड ऐसा नहीं है कि भाई इसको छोड़ दिया, नहीं, ओल्ड मेथड से हमने किए हैं। ओल्ड मतलब इतना भी पुराना नहीं है, लेकिन फिर भी मैं जो आपको पहले से पता है ना उसको मैं ओल्ड मेथड बोल रहा हूँ। क्या करते थे, जैसे कोई क्वेश्चन है ए टू, जैसे हमें कोई ऐसा करना है A to B F of D F of X D X, इसको हमें इंटीग्रेशन इसका करना है। अब डायरेक्ट इंटीग्रेशन फॉर्मूला से नहीं हो पा रहा, अपने पास में चार पांच तरीके होते हैं इंटीग्रेशन करने के, फॉर्मूला लगा दो या फिर सब्सटीट्यूशन से कर दो या फिर पार्शियल फ्रैक्शन से कर दो या फिर इंटीग्रेशन बाई पार्ट्स कर दो। मान लो कि इनमें से बस सब्सटीट्यूशन वाला, प्रतिस्थापन वाला तरीका लग रहा है, तो हम क्या करते थे, इसमें से ये जो लिमिट्स है ना इनको यहीं पे पीछे छोड़ देते थे और ये जो इंटीग्रेशन है, सिंपल इंटीग्रेशन है F of X D X, इसको हम अलग से लिखते थे। इसमें जो भी काम करना था उसमें समझो कि एक्स को हमने, एक्स को हमने टी से रिप्लेस कर दिया, टी से सब्सटीट्यूट कर दिया। ऐसा नहीं सिंपली एक्स को टी से ही किया, मतलब कुछ एक्स में कोई कॉम्प्लिकेटेड सा एक्सप्रेशन था उसको हमने टी मान लिया है। फिर इसकी शक्ल मान लो कि ऐसी बन गई, एफ ऑफ एक्स की जगह बन गया जी ऑफ टी और जो डी एक्स उसका बन गया डी टी। अब हम इसको इजीली इंटीग्रेट कर लेते थे और यहाँ से आंसर आ जाता था, है ना, यहाँ से अपना क्वेश्चन को आंसर आ गया, समझ लो कि कैपिटल जी ऑफ टी ऐसा आंसर आ गया प्लस सी। अब यहाँ पे जो टी है ना, टी, इसकी जगह हम रीसब्सटीट्यूट कर देते हैं, रीसब्सटीट्यूट आर ई मतलब दोबारा से जो टी वाली चीज़ें हैं इनको मैं एक्स जैसा जैसा बन सकता है, टी की जगह जो भी एक्स का वाला कॉम्प्लिकेटेड एक्सप्रेशन था ना वो हम वापस पुट कर देते थे, ये आपको पता है पहले से। और ये जो फंक्शन वापस एक नया रूप ले लेता था, समझो कि ये एफ ऑफ एक्स बन जाता था, F of X plus C. और अब हम यहाँ पर ये जो एफ ऑफ एक्स का इंटीग्रेशन हो गया, F of X capital F of X, इसमें हम ये वैल्यूज डाल दिया करते थे, तो इसका आंसर यहाँ से बन जाता था अपना एफ ऑफ, पहले अपर लिमिट डाल देते थे तो एफ ऑफ बी और फिर lower limit F of A, और दोनों को माइनस कर देते थे। तो ये अपनी पुराना तरीका था।
x से t में गए, t में आंसर निकाला और t को वापस हमने x में कन्वर्ट कर लिया और x वाली ही लिमिट्स हमने इसके अंदर डाल दी थी। अब यहाँ पर नई मेथड में देखो क्या होगा। न्यू मेथड, हमें ये सोल्व करना है integration a to b f of x d x, ठीक है। तो यहाँ पर हम जैसे हमने यहाँ पे लिमिट्स छोड़ दी थी ना, पहले इसको इनडेफिनेट तरीके से इंटीग्रेट किया था पूरा और उसके बाद में लिमिट्स लास्ट में रखी थी हमने। यहाँ पर हम लिमिट्स नहीं छोड़ते। यहाँ पर जैसे समझो कि इसके अंदर हमें करना है सब्सटीट्यूशन, तो x वाली कोई बड़ी सी चीज़ को हमने कुछ सिंपल सा t बोल देते थे। साथ ही साथ यहाँ पर दो काम और करते थे। यहाँ पर है ना ये a और b, ये क्या है, पुरानी लिमिट्स है। ये जो a है ये है ओल्ड लोअर लिमिट, ठीक है, और जो b है ये है ओल्ड अपर लिमिट। समझ रहे हो मेरी बात को? हम यहाँ पर नई नई दोनों लिमिट निकाल लेते हैं, न्यू अपर लिमिट भी निकाल लेते हैं और समझो कि हम यहाँ पे न्यू लोअर लिमिट भी निकाल लेते हैं। अच्छा चलो मान लेता हूँ कि ये ए और बी का जो ओल्ड लोअर लिमिट है ना, वो ए उठाकर यहाँ पर एक्स वाले में डालते तो उससे टी की वैल्यू मिल जाती है। तो जो टी की वैल्यू मिली वो नई वाली समझ लो ए बी, यहाँ पे समझ लो ये सी है, और जो नई अपर लिमिट है वो समझ लो डी है। तो अब अपने इंटीग्रेशन का जो चेहरा है ना, जो शक्ल है, वो ऐसी बन जाएगी। देखो कैसी बनेगी, जो एफ ऑफ एक्स है ना वो जी में कन्वर्ट हो जाएगा, मतलब g of t d t इस टाइप का बन जाता है। लोअर लिमिट अपर लिमिट हम लगाते हैं यहाँ पर, लेकिन वो पुरानी वाली नहीं लगाते, नई वाली लिमिट लगाते हैं, टी की वैल्यूज़ वाली। तो न्यू लोअर लिमिट क्या है सी, न्यू अपर लिमिट क्या है डी, ऐसा बन जाता है क्वेश्चन। हम इस क्वेश्चन को यहीं पे सोल्व करते हैं, इसको इंटीग्रेट कर लेते हैं आसान होने के बाद में। समझो इसका इंटीग्रेशन आ गया क्या, जी ऑफ टी आ गया। अब अपर लिमिट लोअर लिमिट ऊपर डी नीचे सी लगा देते थे और आंसर क्या बन जाएगा अब यहाँ पे कैपिटल जी, पहले डी डालेंगे तो डी हो जाएगा, माइनस सी डालेंगे तो जी ऑफ सी हो जाएगा, और यही अपना क्या हो जाता है, फाइनल आंसर हो जाता है। समझ गए मेरी बात? ये नया तरीका अपना सोल्व करने का। पुराने वाले में देखो f of b minus f of a आता है, यहाँ पे नया वाला जो टी के अंदर था ना वही g, g of d minus g of c, नई वाली यहाँ पे लिमिट्स ही नए वाले फंक्शन में डाल के क्वेश्चन को वहीं रोक देते हैं। वापस टी को एक्स में कन्वर्ट करने की जरूरत नहीं है। ठीक है दोस्तों, एग्जाम्पल से और, और क्लियर करते हैं। मैं एक, एक एग्जाम्पल लेता हूँ जिसको हम ओल्ड एंड न्यू दोनों तरीके से करेंगे, आंसर सेम आएगा। यहाँ पर दिखने में आपको भले ही अलग अलग ये और ये आपको अलग अलग लग रहा हो, लेकिन आंसर दोनों सेम आएंगे। तो एक एग्जाम्पल करते हैं जिसको दोनों मेथड से करके देखते हैं।
देखो दोस्तों, मैंने एक एग्जाम्पल लिया, आई बराबर integration from two to three of x upon x square plus one d x. अब देखो दोस्तों इसको कैसे करेंगे। यहाँ पर सबसे पहले मैं इसको ओल्ड मेथड से करता हूँ, वही सब्सटीट्यूशन तो लगेगा, दोनों में सब्सटीट्यूशन ही लगेगा, लेकिन पुराने वाले तरीके में क्या करते थे, देखो यहाँ पर नीचे वाले का डिफ्रेंशिएशन ऊपर है, तो सबसे पहले मैं इस टू और थ्री इनको तो भूल जाओ लिमिट्स को, पहले आप इनको ऐसा लिख लो integration x upon x square plus one dot d x. इसको कैसे करते हैं, यहाँ पर आप ध्यान से देखोगे तो एक्स स्क्वायर का डिफ्रेंशिएशन ऊपर है डी एक्स के साथ में, तो मैं क्या करूँगा, ये जो नीचे वाला है पूरे को ही वन को भी ले ही लो साथ में, एक्स स्क्वायर प्लस वन को मैं टी बोल देता हूँ। तो एक्स स्क्वायर का डिफ्रेंशिएशन क्या होगा, टू एक्स और एक्स का हो जाएगा डी एक्स, वन का हो जाएगा जीरो, टी का हो जाएगा डी टी। यहाँ पर एक्स डी एक्स, तो एक्स डी एक्स की वैल्यू भी आप यहाँ से निकाल लो, टू उधर चला जाएगा तो एक्स डी एक्स क्या हो जाएगा डी टी अपॉन टू। ये वैल्यू भी सब्सटीट्यूट कर देता हूँ और ये वैल्यू भी सब्सटीट्यूट कर देता हूँ। देखो अपना क्वेश्चन क्या बन जाएगा, आई, अच्छा आई तो नहीं है, यही है ना, ये वाला, ये वाला क्या बनेगा, आ, ऐसा हो जाएगा इंटीग्रेशन एक्स डी एक्स की जगह आ जाएगा डी टी बाई टू, तो वन बाई टू बाहर और डी टी ऊपर, डी टी बाई टू हो गया। फिर है नीचे एक्स स्क्वायर प्लस वन, उसकी जगह क्या आ जाएगा, टी आ जाएगा, ऐसा हो गया, तो वन बाई टू। अब वन बाई टी का इंटीग्रेशन क्या होता है, लॉग ऑफ टी होता है, ठीक है। यहाँ पे आप चाहो तो मॉडुलस लगा लो। टी की वैल्यू वापस हम यहाँ पे पुट करते हैं ना, है ना, ओल्ड मेथड में ये होता है, एक्स को ऐसा टी में लेके गए, टी को फिर वापस हमने एक्स में डाल दिया, आ, है ना, तो यहाँ पे टी की वापस वैल्यू डाल दो x square plus one, one by two ऐसा हो जाएगा log of x square plus one bracket plus c, c यहाँ पे लगाने की जरूरत नहीं है। तो इस एक्सप्रेशन का इनडेफिनेट इंटीग्रेशन ये हो गया। तो अब डेफिनेट करना है तो क्या हो जाएगा, आई बराबर टू टू थ्री एक्स बटा x square plus one dot d x. तो क्या हो जाएगा, आई बराबर इसका इंटीग्रेशन क्या हो गया, ये हो गया, इसको पूरा हमने सब्सटीट्यूशन से कर लिया, ये आंसर आया। ये मैं यहाँ पर इसके इंटीग्रेशन के तौर पे रख दूंगा one by two log of x square plus one, ऐसे ब्रैकेट लगाया, अपर लिमिट ऊपर लोअर लिमिट यहाँ पे। सोल्व करते हैं इसको तो क्या मिलेगा, सबसे पहले मैं थ्री डालूंगा तो यहाँ पर क्या है one by two, one by two को आप चाहो तो बाहर निकालो, चलो मैं बाहर ही निकाल लेता हूँ। जो एक्स वाली चीज़ है ना इसी में थ्री डाल देता हूँ, थ्री यहाँ पे रखूँगा तो क्या हो जाएगा, थ्री का स्क्वायर प्लस वन, तो ये कितना हो गया, दस हो गया ना, दस हो गया, ये नौ प्लस एक दस हो गया, तो लॉग ऑफ टेन आ गया। फिर माइनस लगाऊंगा, अब मैं इसमें टू पुट करूँगा, वन बाई टू तो बाहर है, वो बाहर ले लिया मैंने, कॉमन ले लिया। टू पुट करूँगा तो क्या मिल जाएगा, लॉग ऑफ दो का स्क्वायर प्लस एक, तो चार प्लस एक पाँच बन गया ये।
ठीक है। अब वन बाई टू तो अभी भी बाहर है, log of log m minus log n, ये फॉर्मूला क्या होता है, log m by n होता है, तो दस बटा पाँच आ जाएगा, क्या आ जाएगा, टेन बाई फाइव आ जाएगा। तो मेरे पास जगह कम पड़ रही है, फिर भी मैं इसको यहीं पे ख़त्म करने की कोशिश करूँगा। तो देखो आंसर क्या आएगा, यहाँ पे जो वन बाई टू है वो वन बाई टू, फिर लॉग दस बटे पाँच ये क्या हो जाएगा, टू हो जाएगा। तो इस क्वेश्चन का आंसर टू बाई थ्री से टू, टू से लेके तीन तक इंटीग्रेशन इसका पुरानी वाली मेथड से क्या है, वो x को हमने t में रिप्लेस किया, सब्सटीट्यूट किया, प्रतिस्थापन किया, फिर t के अंदर इंटीग्रेशन कर लिया और t की जगह वापस हमने ये वैल्यू डाल दी, ठीक है। तो वापस से इस क्वेश्चन का आंसर x में आ गया, तो हम ये x वाली लिमिट्स ही पुट कर देंगे यहाँ पे थ्री एंड टू। तो पुट करके आंसर क्या आ गया, वन बाई टू लॉग टू, ये आंसर आया पुरानी मेथड से। नई मेथड अप्लाई करके देखते हैं अगले पेज में। देखो दोस्तों बाय न्यू मेथड इसको कैसे करेंगे। सबसे पहले आपको ऐसा पता चल रहा है कि एक्स स्क्वायर प्लस वन इसका डिफरेंशिएशन ऊपर की तरफ तैयार है, मतलब बनाया जा सकता है, तो मैं नीचे वाले को क्या बोल दूंगा, टी बोल दूंगा। वैसे करते हैं, स्टार्टिंग वैसे ही होती है दोनों की। Let x square plus one equal to t, ठीक है। अब मैं इसको डिफ्रेंशिएट करके ताकि एक्स डी एक्स एक साथ यहाँ पे निपटा दूँ, तो मैं इसको डिफ्रेंशिएट करूँगा। एक्स स्क्वायर का क्या हो जाएगा, टू एक्स, एक्स का हो जाएगा डी एक्स, वन का हो जाएगा जीरो, टी का हो जाएगा डी टी, ऐसा हो गया। यहाँ पे एक्स डी एक्स ये है तैनात, तो हम यहाँ से एक्स डी एक्स निकाल लेंगे, टी उधर चला जाएगा टू, तो डी टी बाई टू हो जाएगा। ये वैल्यू और ये वैल्यू मैं यहाँ पे डाल दूंगा। साथ ही साथ अब यहाँ पर क्या करूँगा, देखो यहाँ पर एक मैं टेबल टाइप से बना लेता हूँ, टेबल बना लेता हूँ, एक तो ओल्ड और एक न्यू। क्या है ओल्ड, लोअर लिमिट क्या है एंड अपर लिमिट क्या है, समझ गए। ऐसे बता रहा हूँ, थोड़ा सा इसको ऐसे कर लेता हूँ, ऐसे। ओल्ड लोअर लिमिट क्या है, देखो लोअर लिमिट है दो और अपर लिमिट क्या है तीन। एल एल मतलब लोअर लिमिट, ठीक है, एल एल मतलब लोअर लिमिट, और जो यू एल है उसका मतलब है अपर लिमिट, ठीक है। तो लोअर लिमिट पुरानी वाली है दो और अपर लिमिट है तीन। मैं नई लोअर और अपर लिमिट निकालना चाहता हूँ, तो लोअर लिमिट कैसे निकालूंगा, अपना मेन फॉर्मूला क्या है, हमने सबसे पहले सब्सटीट्यूट क्या किया, ये किया ना, इसी से निकालेंगे। एक और समझ लो, जो लोअर लिमिट अपर लिमिट है ना ओल्ड वाली, वो है एक्स की वैल्यूज। अब अपना वेरिएबल चेंज हो गया, किस में आ गया, टी में आ गया, तो जो नई लिमिट्स होगी वो किसकी वैल्यूज होगी, टी की वैल्यूज होगी। आपको नया टी निकालना है, तो टी का फॉर्मूला क्या है, टी का फॉर्मूला क्या है अपना, एक्स स्क्वायर प्लस वन बराबर टी, इस फॉर्मूले के तहत निकालूंगा। यहाँ पर लोअर लिमिट, पुराना वाला जो ओल्ड लोअर लिमिट है वो क्या है दो, इसका मतलब x की वैल्यू है दो, इसके करस्पॉन्डिंग t की वैल्यू क्या आएगी, तो मैं दो उठाकर इसमें डाल दूंगा, तो दो का स्क्वायर प्लस एक क्या क्या आ जाएगा, टी स्क्वायर, दो का स्क्वायर प्लस वन बराबर क्या आ जाएगा, पाँच आ जाएगा। तो जो लोअर लिमिट है, नई वाली लोअर लिमिट वो क्या हो जाएगी, पाँच हो जाएगी। ऐसे अपर लिमिट, तो मैं x की जो अपर लिमिट है तीन, वो उठाकर इस फॉर्मूले में डालूंगा तो मेरे को t की अपर लिमिट मिल जाएगी, मतलब नई अपर लिमिट मिल जाएगी। तो तीन उठा के यहाँ पे रखूंगा तो क्या बन जाएगा, थ्री स्क्वायर प्लस वन बराबर दस। ये लोअर लिमिट है नई वाली और ये अपर लिमिट है नई वाली, ठीक है। तो ये सब्सटीट्यूट करने के साथ साथ हम डिफ्रेंशिएशन तो करते ही हैं, साथ ही साथ हम लिमिट भी चेंज कर लेते हैं। यही है मेन चीज़, यहीं से हम दोनों काम संभाल लेते हैं, डिफ्रेंशिएशन का भी और लिमिट चेंज करने का भी। तो अब देखो अपने क्वेश्चन की नई शक्ल क्या होगी, सब कुछ न्यू न्यू हो गया। तो i equal to आई, यहाँ पे टू टू थ्री, देखो टू, ये टू टू थ्री नहीं लगाना, लोअर लिमिट क्या है पाँच, अपर लिमिट क्या है दस, तो यहाँ पे पाँच आ जाएगा और यहाँ पे दस आ जाएगा। नई लिमिट है ना पाँच से दस ऐसे। अच्छा कई बार दोस्तों क्या होता है, जब हम ऐसे लिमिट चेंज करते हैं ना, तब कई बार क्या होता है लोअर लिमिट बड़ी आ जाती है, अपर लिमिट छोटी आ जाती है। तो देखो आ सकती है ऐसे, कोई यहाँ पे किसी ने पट्टा नहीं करा रखा कि भाई लोअर लिमिट छोटी आएगी अपर लिमिट बड़ी ही आएगी, ठीक है। तो ऐसे बस ये जस्ट नंबर्स है, नीचे लिखा है तो लोअर लिमिट, छोटा बड़ा ये इससे कोई मतलब नहीं है। खैर वापस आते हैं, यहाँ पर लिमिट्स को मैंने चेंज कर दिया। X d x, x d x को मैं ये डी टी बटा दो से चेंज कर दूंगा, तो डी टी अंदर छोड़ देता हूँ और बटा दो बाहर छोड़ देता हूँ। फिर है एक्स स्क्वायर प्लस वन, उसकी जगह क्या आ जाएगा, टी आ जाएगा, तो नीचे की तरफ टी आ गया, ऐसा बन गया। अब देखो वन बाई टू बाहर है, वन बाई टी का इंटीग्रेशन क्या होता है, लॉग ऑफ टी का मॉडुलस ये होता है, फिर ब्रैकेट क्लोज, अपर लिमिट दस, लोअर लिमिट पाँच, यहाँ पे डाल देते हैं। तो आई, आई बराबर क्या आएगा, वन बाई टू को बाहर रखो, दस यहाँ पे डालूंगा तो क्या बन जाएगा, लॉग ऑफ दस माइनस पाँच डालूंगा तो लॉग ऑफ फाइव। अब वही formula log m minus log n क्या हो जाएगा, one by two log of m by n हो जाएगा, मतलब दस बटे पाँच। दस बटे पाँच क्या होता है, दो होता है, तो आंसर क्या आ जाएगा, one by two log of two हो जाएगा। ठीक है दोस्तों, तो देखो कैसे किया, ये आंसर क्या है वन by two log two, इधर भी आंसर क्या आया वन by two log two आया, मतलब सेम ही है, कोई दिक्कत है नहीं यहाँ पे, है ना, कोई इश्यू नहीं है। आपको अब नई वाली, नई वाली मेथड ही लगानी है। क्यों लगानी है, यहाँ पर जब आपका आंसर टी में आ गया तो फिर यार वापस हम एक्स में डाल लेंगे तो चीज़ें कॉम्प्लिकेटेड होती है ना। एक्स वाला मतलब टी की जगह आप एक्स वाली चीज़ें रखोगे तो वो कॉम्प्लिकेटेड सा एक्सप्रेशन था, तभी हमने इसको सब्सटीट्यूशन से किया है, है ना। अब वो तरीका आसान तो होगा नहीं, वापस एक्स की वैल्यू डालना फिर एक्स वाली ही लिमिट्स उसके अंदर पुट करना। तो जब आपने सब कुछ चेंज कर ही लिया तो बस लिमिट्स लिमिट्स को और चेंज कर लेना।
नई मतलब new upper limit and new lower limit, ये दोनों ही निकाल लेना ओल्ड लिमिट्स की मदद से, ठीक है। Lower limit, old lower limit से हमें ओल्ड, न्यू लोअर लिमिट मिल जाएगी, ओल्ड अपर लिमिट से हमें न्यू अपर लिमिट मिल जाएगी, ठीक है। उस फॉर्मूले में डाल डाल के दोनों वैल्यूज निकाल लेना। फिर हमें टी के अंदर ही अपना क्वेश्चन खत्म हो जाएगा, हमें एक्स में कन्वर्ट करने की ज़रूरत नहीं है। अब हम एक क्वेश्चन और करते हैं, फिर आज का लेक्चर बाइंड अप करते हैं। फिर देखो दोस्तों, ये है अपना next example, I equal to integration from zero to one of tan inverse x upon one plus x square dot d x, ऐसा है। तो अब देखो यार, यहाँ पर पहले इसको कैसे करें, सब्सटीट्यूशन से बन जाएगा। टेन इनवर्स एक्स का जो डिफरेंशिएशन है ना, वो इस इधर ही पड़ा है बगल में, one upon one plus x square. Tan inverse x का डिफरेंशिएशन क्या होता है, one upon one plus x square, तो ये डी एक्स के साथ में ही है। तो हम यहाँ पे टेन इनवर्स एक्स को क्या बोल देंगे, टी बोल देंगे। तो काम चालू करते हैं, let tan inverse x equal to t. अब एक रास्ते पे तो मैं जाऊंगा डिफरेंशिएशन करने और एक रास्ते पर जाऊंगा मैं लिमिट चेंज करने के लिए। तो अभी पहले डिफरेंशिएशन वाला निपटा देते हैं। टेन इनवर्स एक्स का डिफरेंशिएशन क्या हो जाएगा, one upon one plus x square, और एक्स का मैं फिर से करूंगा तो क्या हो जाएगा, डी एक्स हो जाएगा, इक्वल टू टी का क्या हो जाएगा, डी टी हो जाएगा, ठीक है। तो ये हो गया डी टी का, ये इसका काम हो गया अपना। टेन इनवर्स एक्स की जगह टी डाल दूंगा, this is complete. D x upon one plus x square, उसकी जगह डी टी डाल दूंगा, तो इसको भी हमने निपटा दिया। अब बची है लिमिट्स, लिमिट्स अभी भी पुरानी वाली है, तो लिमिट्स को भी नया बना देते हैं। तो आप चाहो तो यहाँ पे ऐसे लिख लो, ओल्ड, इधर न्यू, लोअर लिमिट का काम चलेगा एंड अपर लिमिट का भी काम चलेगा, ठीक है। कैसे न्यू लिमिट्स कैसे निकालेंगे, अपना नया वेरिएबल टी, उसका फॉर्मूला क्या है, टेन इनवर्स एक्स, जिस फॉर्मूले से हम रिप्लेस कर रहे हैं ना वही फॉर्मूला हो गया। तो यहाँ पे टी की वैल्यू क्या होगी, टेन इनवर्स एक्स। जो एक्स है ये अपने ओल्ड चीज़ों को दर्शाता है, जो टी है वो अपने न्यू चीज़ों को दर्शाता है। तो देखो ओल्ड लोअर लिमिट क्या है, पुरानी वाली लोअर लिमिट अपर लिमिट भर दो, जीरो और वन, जीरो है लोअर लिमिट, वन है अपर लिमिट, यू एल, ठीक है। तो हमें नई न्यू लोअर लिमिट चाहिए, तो क्या होगा, जो पुरानी वाली लोअर लिमिट है वो उठा के आप इसमें रखो, तो क्या हो जाएगा, टेन इनवर्स जीरो, क्या हो जाएगा, टेन इनवर्स जीरो, ठीक है। जीरो उठा के आपने इसमें डाल दिया तो टेन इनवर्स जीरो क्या हो जाएगा, आंसर क्या मिलेगा, जीरो मिलेगा। तो जो न्यू लोअर लिमिट है वो भी क्या मिल गई हमें, जीरो मिल गई। अब यहाँ पर हम न्यू अपर लिमिट निकालेंगे ये, तो जो पुरानी वाली अपर लिमिट है वन, वो उठा के आप इसमें डाल दो, मतलब इसमें डाल दो टेन इनवर्स वन, तो क्या हो जाएगा ये टेन इनवर्स वन, ये वन उठाया इसमें डाला ये अपर लिमिट थी तो टी की भी हमें अपर लिमिट मिलेगी। टेन इनवर्स वन क्या होता है, ये होता है पैंतालीस डिग्री बोले तो पाई बाई फोर, ठीक है। तो ये अपर लिमिट मिल गई, सॉरी ये लोअर लिमिट है, ये अपर लिमिट है। ये दोनों चीज़ें अब मैं इनको भी मैंने चेंज करने का जुगाड़ कर लिया। जो वन है, वन के करस्पॉन्डिंग क्या मिल गया हमें पाई बाई फोर, तो यहाँ पे पाई बाई फोर आ जाएगा। जीरो के करस्पॉन्डिंग जीरो, तो यहाँ पर जीरो आ जाएगा, ठीक है। तो देखो ये नया ही बन गया, क्या बनेगा, I equal to zero to one की बजाय हो जाएगा, जीरो टू वन की बजाय क्या हो जाएगा, zero to pi by four, zero to pi by four. Tan inverse x की जगह क्या आ जाएगा, टी आ जाएगा। D x upon one plus x square उसकी जगह क्या आ जाएगा, डी टी आ जाएगा, मल्टीप्लाई में डी टी, ऐसा हो गया। टी का इंटीग्रेशन क्या होता है, टी का सिंपल टी का टी के रिस्पेक्ट में क्या होता है, टी स्क्वायर बटे दो होता है, ठीक है, t square by two. Upper limit क्या है, pi by four, lower limit क्या है, जीरो। तो क्या आंसर बनेगा, टी की जगह पाई बाई फोर डाल दूंगा तो ऐसा हो जाएगा पाई बाई फोर का होल स्क्वायर बटे दो, पूरा ब्रैकेट आ गया सेम टू सेम, माइनस, अब मैं जीरो डालूंगा तो जीरो का स्क्वायर बटे दो, ये तो जीरो ही बन गया, जीरो का स्क्वायर बटे दो जीरो हो गया ना, पूरा का पूरा ब्रैकेट ही जीरो हो गया, बस ये बच गया। आंसर क्या आ गया, पाई का स्क्वायर पाई स्क्वायर, नीचे चार का स्क्वायर सोलह, सोलह और ये दो आपस में मल्टीप्लाई हो जाएंगे तो ये बत्तीस हो जाएगा, थर्टी टू। ठीक है दोस्तों, तो ये बन गया अपना आंसर। आई होप आपको ये तरीका समझ में आया है। नया वाला सब्सटीट्यूशन में हम जो लिमिट्स है ना उनको भी नहीं छोड़ते, आप एक टेबल पे काम करते रहना। पुरानी वाली लोअर लिमिट अपर लिमिट से आप नई वाली lower limit upper limit respectively निकालते रहना, और फिर उसके अंदर फिर वापस टी में ही क्वेश्चन ख़त्म कर देना, टी पे ही एक्स में वापस चेंज करने की ज़रूरत ही नहीं है। ठीक है दोस्तों, तो आई होप आपको ये सारा कंसेप्ट समझ में आया है। अब हम मिलते हैं अगले वीडियो के अंदर। Thank you very much.